दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने voter ID card का नंबर kaise pata kar sakte hain। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आप अब duplicate voter ID card kaise इशू करवा सकते हैं, प्लास्टिक का voter ID card kaise बनवा सकते हैं। अगर आपका voter ID card गुम हो गया या फिर ख़राब हो गया है तो आप duplicate voter ID card free में बनवा सकते हैं ऑनलाइन अप्लाई करके। लेकिन दोस्तों, वहां पर आपको duplicate voter ID card बनवाने के लिए आपका voter ID card का नंबर ज़रूरी होता है। अगर आपका voter ID card गुम हो गया है तो आप voter ID card का नंबर अगर आपको याद नहीं है तो आप kaise pata kar sakte hain। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट डिटेल देने वाला हूं कि अगर आपको अपना voter ID card number नहीं याद है तो आप अपना voter ID card number kaise pata kar sakte hain। आपको कुछ डिटेल फिल करनी होती है, उन डिटेल के माध्यम से आप अपने voter ID card का नंबर pata kar sakte hain। सो गाइस, मैं हूं नीलेश और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सुपर टेक्नोलॉजी में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। अपने मोबाइल या लैपटॉप में कोई एक ब्राउजर ओपन करना है। ब्राउजर में आपको सर्च करना है N V S P dot in. तो आपके सामने नेशनल वोटर सर्विस पोर्टल की ऑफिशियल वेबसाइट खुलकर आ जाएगी। अब यहाँ पर दोस्तों जैसे इस वेबसाइट पर आ जाएंगे कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा। अगर आपने रजिस्ट्रेशन कर लिया है तो यहाँ पर लॉगिन करके यहाँ पर ये सारे फीचर आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे आपको करेक्शन करना है, अगर आप इलेक्टोरल रोल से अपना नाम डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ से नाम भी डिलीट कर सकते हैं, करेक्शन करवा सकते हैं। माइग्रेशन यानी आप इन अदर प्लेस में अगर शिफ्ट हो गए हैं तो वहाँ से आप अपना प्लेस भी चेंज कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि आप कुछ डिटेल फिल करके अपने voter ID card का नंबर kaise pata kar sakte hain। इसके पहले की कुछ वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आप ऑनलाइन अप्लाई करके अपना voter ID card kaise बनवा सकते हैं, या फिर अगर आपको अपना voter ID card गुम हो गया है तो duplicate voter ID card या फिर प्लास्टिक का voter ID card kaise इशू करवा सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने voter ID card का नंबर kaise pata kar sakte hain। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सर्च इन इलेक्टोरल रोल। तो यहाँ पर सर्च इन इलेक्टोरल रोल पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर दोस्तों अगर आप मोबाइल में कर रहे हैं तो इसे आप डेस्कटॉप साइट पर कर सकते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों आपको अपना इलेक्टोरल रोल का Epic number सर्च करने के लिए यहाँ पर कुछ डिटेल आपको फिल करनी होती है। जैसे यहाँ पर सबसे ऊपर आपको अपना नाम डालना है, जो भी आपका नाम रहेगा आपके voter ID card में वो नाम डालना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपने फादर का नाम डालना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको अपनी एज सेलेक्ट करनी होती है। अगर आपको अपनी एज कंफर्म नहीं है कि कितनी है तो यहाँ से आप अपना डेट ऑफ बर्थ भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे ऊपर आपको ईयर मिल जाएगा, ईयर चूज़ कर लेना है। उसके बाद आपको मंथ मिल जाएगा, आपको अपना मंथ चूज कर लेना है। यहाँ से डे आ जाएगा, आपको अपना डेट चूज़ कर लेना है कि कौन से डेट का आपका डेट ऑफ बर्थ है। उसके बाद आपको अपना जेंडर सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको अपना एड्रेस का कुछ डिटेल डालना है, जैसे आपका स्टेट आ जाएगा तो तो यहाँ पर आपको अपना स्टेट चूज़ कर लेना है। उसके बाद आपको अपना डिस्ट्रिक्ट चूज़ करना है, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट रहेगा डिस्ट्रिक्ट चूज़ कर लेंगे। उसके बाद आपको असेंबली चूज़ करना होता है, जो भी आपका असेंबली रहेगा असेंबली चूज़ करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको कैप्चा फिल करना होता है। यहाँ पर आपको राइट साइड में नीचे साइड आपको कैप्चा मिल जाएगा, इस कैप्चा को फिल करना है और यहाँ पर सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप सर्च कर देंगे तो नीचे साइड आपका डिटेल आ जाएगा, जो भी आपका Epic number रहेगा Epic number आ जाएगा और यहाँ पर आपका नाम आ जाएगा, एज आ जाएगा, यहाँ पर फादर नेम आ जाएगा, स्टेट आ जाएगा, पूरा यहाँ पर आपका डिटेल आ जाएगा, जो भी आपके voter ID card का डिटेल रहेगा। यहाँ पर पार्लियामेंट्री कंस्टिट्यूंसी आ जाएगा और यहाँ पर पोलिंग स्टेशन आ जाएगा। ये आपका पोलिंग स्टेशन कौन सा है जहाँ पर आपको वोट डालना होता है। यहाँ पर आपको सबसे आगे एक्शन के नीचे व्यू डिटेल रहेगा। व्यू डिटेल पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके voter ID card की पूरी डिटेल आ जाएगी। यहाँ पर देख सकते हैं मतदाता सूचना आपको मिल रहा है, यानी वोटर इंफॉर्मेशन। वोटर इंफॉर्मेशन में देख सकते हैं दोस्तों विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र आपका आ जाएगा, आपका जो संसदीय निर्वाचन क्षेत्र है वो भी आ जाएगा, नाम आ जाएगा। यहाँ पर आपको देख सकते हैं कि आपका पहचान पत्र क्रमांक यानी Epic number भी आपको बता दिया जाता है, आपके फादर का नाम आ जाएगा, पार्ट नंबर आ जाएगा, सारा कुछ दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको मिल जाएगा। तो यहीं से दोस्तों अगर आप कोई आवेदन करना चाहते हैं, जैसे आपको अपने विधानसभा में बदलाव करना चाहते हैं, कुछ भी करना चाहते हैं, तो यहाँ से आपको संशोधन भी करने के लिए ऑप्शन मिल जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने voter ID card का नंबर पता कर सकते हैं। अगर आपका voter ID card गुम हो गया है तो यहाँ पर आप नंबर पता करके आप एक नए voter ID card के लिए अप्लाई भी कर सकते हैं। उसकी वीडियो मैंने बना रखी है, उसकी उस वीडियो की लिंक पर्टिकुलर इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप उस वीडियो को डायरेक्ट जाके देख सकते हैं। I hope दोस्तों कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए। मन में कोई डाउट या प्रॉब्लम है तो नीचे आप कमेंट्स कर सकते हैं और मुझे Instagram पर फॉलो करके वहाँ भी मैसेज कर सकते हैं नीलेश जीरो नाइन फोर, या फिर पर्टिकुलर इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, वहाँ से भी फॉलो कर सकते हैं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए इस तरह नॉलेजेबल एंड यूजफुल वीडियो लाता रहता हूँ। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर।